बड़ा दुखी हो कि मुझे कहना पड़ रहा है कि मैं एनडीए का एक अंग हूँ। मैं इस समस्या का निदान नहीं निकल पा रहा हूँ। मैं इस चीज़ से खुद दुखी हूँ और अचंभित भी हूँ। मारपीट करते हैं, हम गाँव से बाहर निकलते हैं तो कोई क्रिमिनल है सुनील यादव के साथ मारपीट करता है, लड़कियां जो जब पढ़ने जाती है उसके साथ छेड़खानी करता है। महिला लोग भी दिखाए थे कि बहुत मारी पीटी है, महिला लोग को भी मारा है। जो इसमें अब क्या बोलूं मुझे खुद समझ में नहीं आता, लेकिन इतना समझ में आ रहा है कि लोगों के साथ अन्याय हो रहा है। क्योंकि कल SP साहब से बात किए तो थोड़ा लगता है वो नाराज़ हो गए, गुस्से में बोलने लगे। मैं डीएसपी को बोलता, जो अपराधी है उस पर जाँच करते रहिएगा महीनों दिन, तो उसके साथ छेड़खानी होगा बच्चियाँ के साथ, तो बाहर निकलेंगे घर से। पूरे गाँव के कोई भी लोग जाएगा, एक अपराधी है सुनील यादव, वो मारपीट करता है। मैं
बिहार में कहा जाता है जो सुशासन का राज है, कानून का राज है। हमने आपको कल एक वीडियो दिखाया था जिसमें कि सीधे तौर पे जो नवादा की घटना है, ना नारदीगंज जो थाना है उसके अंतर्गत पड़रिया गांव है उसकी घटना है। तो उसमें स्पष्ट जो महिलाएं हैं वह अपने बारे में बता रही, वो कह रही जो हम लोग ब्राह्मण हैं, हम लोग को तंग किया जा रहा है, जो गांव के जो तथाकथित जो अपराधी हैं उनके द्वारा तंग किया जा रहा है। और उस वीडियो में जो सांसद भी जो है नवादा के वो मौजूद थे और उनके सामने महिलाएं गुहार लगा रही थी, अपने आप को बचाने की गुहार लगा रही थी, पुलिस के बारे में बता रही थी। तो हमने आज सुबह सुबह जो नवादा के सांसद हैं उनसे हमने बातचीत करने की कोशिश की और ये मिल भी गया। और बातचीत करने के लिए हमारे साथ हैं चंदन जी। ये कैसा राज है? कहा जाता है सुशासन का राज है, कानून का राज है, और आपके सामने महिलाएं विलाप करती है, आप भी बेबस नजर आते हैं। आखिर नवादा SP पुलिस प्रशासन क्या कर रही है? आखिर इस तरह घटनाएं क्यों होती है? एक तरफ महिला की बात करते हैं आप लोग, सशक्तिकरण की बात करते हैं, आपकी जो आपकी सरकार है बिहार में भी है, केंद्र में भी है, आखिर जो पदाधिकारी है, पुलिस मोनोपोली, वो क्यों फेल क्यों है, बताइए।
देखिए, मैं इतना बताना चाहता हूँ कि इस घटना से मैं खुद अचंभित हूँ, इसमें कोई शक नहीं है। आपने जो बोला वो सही है, आप भी लोग भी वीडियो देखे होंगे। महिला जो है दिखा रही थी जिस तरह से, और गांव वाले का जो आरोप था विगत महीनों दिन पहले भी कुछ इस महीनों दिन पहले ही इसका आरोप और इस पर मुकदमा भी किया गया था। सारा पेपर गांव वाले लोग दिए भी हैं। बड़ा दुखी हो कि मुझे कहना पड़ रहा है कि मैं एनडीए का एक अंग हूँ और मैं इस समस्या का निदान नहीं निकल पा रहा हूँ। मैं इस चीज़ से खुद दुखी हूँ और अचंभित भी हूँ कि मैंने पहले कभी इस तरह का मतलब ना माहौल देखा, ना जब से बिहार में पंद्रह साल से एनडीए की सरकार थी तब से ना इस तरह का कोई कंप्लेन देखा लोगों में। हाँ, कल मैंने जब गया, मैं जब गया तो नवादा के नारदीगंज पररिया गांव में पूरे गांव वाले एक जगह जुट गए थे। जो वीडियो आप लोग हमको भी दिखा रहे हैं, उस वीडियो सही वीडियो है, वो गलत वीडियो नहीं है। पूरा गांव वाले एक जगह जुट गए, महिला, लड़कियां, गांव के सारे बुजुर्ग, युवा लोग, सब लोग का एक ही कहना था कि आ, कुछ असामाजिक तत्व जिस पर आपराधिक मुकदमे भी हैं, वो हम लोग गांव से बाहर जाते हैं तो मारपीट करते हैं हमारे साथ। जैसे पररिया से लोग आए नारदीगंज बाज़ार, तो उन लोग का कहना है कि सब्जी खरीदने गए या कि कोई भी सामान खरीदने गए तो उन लोग गांव से बाहर निकलते हैं तो कोई क्रिमिनल है सुनील यादव, और उस वो जो है हम लोग के साथ मारपीट करता है, लड़कियां जो जब पढ़ने जाती है उसके साथ छेड़खानी करता है। युवा लोग बता रहा था, दिखाया भी आप लोग भी वीडियो में देखे होंगे कि हाँ, ये महिला लोग भी दिखाए थे कि बहुत मारी पीटी है, महिला लोग को भी मारा है, जो अपराधी है उसको भी हमने देखा है।
महिलाएं अपनी छोटी निशान दिखा रही है, मार निशान दिखा रही है।
हमने ये संज्ञान आज से करीब लगता है पंद्रह बीस दिन पहले डीजीपी साहब को भी दिया, मैंने SP साहब से भी बात किया। मेरे लिए दुर्भाग्य की बात है, मैं SP साहब को जब बोला तो SP साहब बोले कि थे पीछे भी बोले थे कि डीएसपी से मैं इसकी जांच करवाता हूँ। मैंने कल भी बात किया कि SP साहब ऐसा है, महिलाओं को जिस तरह से पीटा जा रहा है इसका जांच किया जाए। उन्होंने मुझे फिर आश्वासन दिया कि डीएसपी से मैं जांच करवाता हूँ। तो मैं इसमें अब क्या बोलूँ, मुझे खुद समझ में नहीं आता, लेकिन इतना समझ में आ रहा है कि लोगों के साथ अन्याय हो रहा है। अब इस पर इस पर इस पर इस पर मैं बताना चाहता हूँ कि लोग आ, मैं इस आपके माध्यम से मुख्यमंत्री साहब को भी अवगत कराना चाहता हूँ और संज्ञान में देना चाहता हूँ कि इस चीज़ को संज्ञान में लें और इसका सही जानकारी लेकर उचित कार्रवाई करें।
देखिए सांसद सांसद महोदय,
क्योंकि कल SP साहब से बात किए तो थोड़ा लगता है वो नाराज़ हो गए, गुस्से में बोलने लगे। मैं डीएसपी को बोलता हूँ, बोले सर डीएसपी साहब से तो पिछले पंद्रह बीस दिन पहले भी जांच में मैं, मैं, देने की बात हुई, तो अभी तक जो अपराधी है उस पर जांच करते रहिएगा महीनों दिन, और लोग घर से बाहर नहीं निकलेंगे तो खाएंगे क्या? बच्चे स्कूल किताब कॉपी लाने के लिए जाएंगे तो उसके साथ छड़कानी होगा बच्चियां के साथ, तो कैसे बाहर निकलेंगे घर से? अगर ये आरोप पूरा, अगर कोई दो चार व्यक्ति लगाता आरोप तो हमें समझ में आता है कि कोई पर्सनल उनका झगड़ा है, व्यक्तिगत झगड़ा है जिसके कारण ये हो रहा है। लेकिन ये बता रहे हैं पूरे गांव वाले की नहीं, पूरे गांव के कोई भी लोग जाएगा, एक अपराधी है सुनील यादव, वो मारपीट करता है। मैंने जहां तक वहां से जांच पड़ताल किया, जांच पड़ताल में सामने आया कि सुनील यादव एक अपराधी छवि के और उसके पास, उसके ऊपर बहुत सारे मुकदमे हैं और आज भी वो नारदीगंज, वो आज भी नारदीगंज में जैसा लोग वहाँ बता रहे थे, टेम्पू वाले, बस वाले सबसे जो है रंगदारी टैक्स लेते हैं। तो ये पुलिस को छानबीन करने की आवश्यकता है। अगर लोग जांच करते रहेंगे महीनों दिन तो हमें लगता है ये प्रशासन की नाकामी साबित होगी।
देखिए
इसमें मैं बोलने में कहीं नहीं हिचकूंगा। जिस तरह से लोगों पर अत्याचार हो रहा है मैं कहीं हिचकूंगा नहीं। और इसके जस्ट पहले भी महीना, एक महीना पहले भी पचिया गांव में सेम केस आया था। यही पचिया गांव नारदीगंज में भी पड़ता है, तो इसमें भी सेम केस है, वही व्यक्ति क्रिमिनल है जो इस तरह का आरोप किया गया। तो मेरा कहना बार बार पूरे गांव, कभी पचिया गांव, कभी नारदीगंज गांव, ये नारदीगंज में पररिया गांव, तो हर गांव वाले लोग के मतलब जहां पाँच हज़ार लोग जुट जाएं और वो किसी अपराधी के बारे में बताएं, और मैं बता रहा हूं तो आप कह रहे हैं जांच कर रहे हैं, किस तरह का जांच होगा हमको ये समझ में नहीं आ रहा। मैं सरकार से आग्रह करता हूं कि जो जांच हो जल्दी से जल्दी, लोगों को अगर जिस जो सभी उचित कार्रवाई होता है, अगर अपराधी है तो उसको जल्दी जेल के सलाखों को पीछे भेजा जाए, ताकि लोगों में जो ये माहौल बना हुआ माहौल दूर हो।
चंदन जी, चंदन जी, चंदन जी, चंदन जी, हम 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 ये कह रहे हैं आखिर इस तरह की परेशानियां क्यों हो रही है?
जी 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 जी।
इससे पहले अररिया की बात हम करते हैं, अररिया में ही सेम जो वहाँ के सांसद हैं वो पुलिस की कार्रवाई से नाखुश दिखते हैं। आप भी कहीं ना कहीं जो है अपनी व्यथा बता रहे हैं, जो आप एक सांसद हैं, आपके कहने पर भी वहाँ के जो SP पुलिस के द्वारा, प्रशासन के द्वारा कोई कार्रवाई नहीं की जा रही है। लोगों के जो है लोग अभी भी बेबस हैं। तो इस तरह की लाचारी क्यों क्यों आन पड़ी है? Pradeep Singh को पीसी करना पड़ा, क्या चंदन जी की क्या बेबसी है? SP बात क्यों नहीं मान रहे हैं?
देखिए, मैं कोई पीसी नहीं कर रहा हूँ, आप लोग हमको वीडियो दिखाएं, ठीक है, एक मिनट, वीडियो दिखाएं, वो वीडियो सही है, उसको नकारा नहीं जा सकता है।
मैं वही कर रहा हूँ।
मैं आप लोगों से के माध्यम से मुख्यमंत्री साहब को भी संज्ञान में देना चाहता हूँ, इसको स्टेप करा लें, अन्यथा जो है समाज जो है, हम लोग जो जाते हैं उनको जिस भावना से उन्होंने एनडीए को वोट किया है, आगे हमको लगता है इस तरह से अगर माहौल रहा तो इलेक्शन में भी हमें परेशानी का सामना झेलना पड़ेगा।
आप क्या करने वाले हैं आगे? अगर इस तरह की बातें अगर ऐसे ही रह जाए, अगर कोई कार्रवाई नहीं हो तो क्या करेंगे आगे?
आगे हम क्या कार्रवाई करेंगे? हम तो सरकार के संज्ञान में दिए और मुझे पूर्ण भरोसा है कि मुख्यमंत्री साहब इसको संज्ञान में लेके करेंगे। नहीं करेंगे तो पब्लिक के साथ जाके क्या करेंगे? पब्लिक जो कहेगा वो करेंगे। पब्लिक तो हमको वोट किया है, एक एक वोट में कीमती वोट होता है, तो पब्लिक पूरा जनता जो कहेंगे सो हम करेंगे। अगर वो बोलेंगे कि नहीं मेरे साथ बैठना है तो बैठेंगे धरना पर, क्या करेंगे हम? हम तो लाचार हैं, विवश हैं। मैं इस केस को बता रहा हूँ कि महीनों दिन से टेकल कर रहा हूँ, SP साहब से बात कर रहा हूँ, डीजीपी साहब को भी संज्ञान में दिया हूँ। अब मैं किसको दूँ?
जनता हमसे सवाल पूछती है कि आप क्यों नहीं अभी तक इस पर न्याय दिलवा रहे हैं। मैं क्या कर सकता हूँ, मैं तो एक सांसद हूँ, न्याय के लिए ये ही कर सकता हूँ ना। आ, हाँ, मुख्यमंत्री साहब को अभी तक नॉलेज में नहीं दिया, आज मैं उनको भी चिट्ठी लिख देता हूँ जो बिहार के मुखिया हैं, मुख्यमंत्री जी को कि हाँ इस तरह की घटना है, इसको अपना जांच करें, जो उचित हो कार्रवाई करें।
बिल्कुल, ये हमारे साथ नवादा के सांसद Chandan Singh थे। तो इनका कहना है जो लगातार इस मामले को वो एक महीना से देख रहे हैं, लेकिन पुलिस के द्वारा अभी भी, SP के द्वारा अभी भी इस तरह की कोई कार्रवाई नहीं की गई है, जिससे कि जी
सबसे बड़ी चीज़ होती है, सबसे बड़ी चीज़ होती है जो समाज है वो ब्राह्मणों का समाज है। वो महिला क्या बोल रही थी वीडियो में आप ही लोग दिखाएं कि मैं ब्राह्मण है मांग के खाता हूँ।
हाँ हाँ बोले जब हम लोग ब्राह्मण हैं, हम लोग अत्याचार होता है।
तो ब्राह्मण एक तो गरीब ब्राह्मण होते हैं, ब्राह्मण देवता के समान होते हैं। हमारे किसी भी जाति को अगर लिए जाए, चाहे कोई भी जाति हो, ऐसा नहीं कि हम भूमिहार थे भूमिहार की बात कर रहा हूँ, कोई भी जाति हो, घर में एक छोटा पूजा होगा, घर में घरेली होगा, घर में चाहे छोटा सा कार्यक्रम होगा, फंक्शन होगा, उसमें ब्राह्मण को, ब्राह्मण का आवश्यकता होता है। ब्राह्मण देवता के समान है और ब्राह्मण देवता को ही अगर इस तरह से उन पर अत्याचार किया जाएगा तो और लोगों को हम कैसे सुरक्षित समझें। ब्राह्मण एक संस्कार देने का ये है, भगवान और आदमी का बीच में जोड़ने वाला काम अगर करते हैं तो ब्राह्मण करते हैं। और जिस तरह से ब्राह्मण देवताओं का ये अपमान हुआ उसको कहीं से नकारा नहीं जा सकता है।
बिल्कुल, तो ये हमारे साथ Chandan Singh थे। इनका कहना है जो लगातार SP को कहा गया है, इस इस बारे में अवगत कराया गया है, लेकिन अभी तक उनके तरफ से कोई भी ठोस कार्रवाई नहीं की गई है। सहयोगी राजेश कुमार के साथ तनसु झा, एचडी न्यूज़, Patna.